तो फाइनली गाई जैसा कि आप सभी चानते होंगे बीते गुरुआर यानि के 25 जनवरी को स्रीम आघरो मेरे लिस हुई थी रितिक रोशन धीपी का पाडुकूर अनिल कपूर स्टार फिल्म फाइटर जिसका फैंस को बहुत ज्यादा इंतिजार था और अब जब ये लेकिन साल 2024 में कुछ अनुख है और कुछ बड़े रिकोर्ड ऐसे बन जाएंगे जो मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में जिनका टूटना नामोंकी तो नहीं होगा लेकिन मुश्किल जरूर होगा क्योंकि रितिक रोशन की फिल्म फाइटर वही कर रही है फिल्म को सुया सिनी मागरो में तीसरा दिन चल रहा है लेकिन दोस्तों फिल्म की कमाई ने बॉक्स ओफिस पर वो तूफान मचाया है वो सारे शोज हाउस फुल कर रखे हैं जो लोग ये बोल रहे थे कि भाया ये फिल्म ज्यादा नहीं चलेगी लेकिन मैं आपको बताता चलू कि फिल्म बॉक्स ओफिस पर हिट और सूपर हिट अभी से हो चुकी है अब तो आने वाले टाइम में जो कमाई होगी वो सिर्फ मुनाफा होगा और फिल्म बॉक्स ओफिस पर और टाइम पिलाट पासरा हो जाएगी लेकिन दोस्तों यहाँ पे फाइटर फिल्म जिस तरह से बड़े बड़े रिकॉर्ड अपनी नाम कर रही है अब यह कहना बिल्गुल भी गलत नहीं होगा कि फाइटर फिल्म ने अपने ओपनिंग डे पर जो कलक्शन किया था वो आखिरकार इतना कम क्यों किया था क्योंकि फाइटर के रिलीज होने से पहले फिल्म की हाइप उतनी ज्यादा नहीं थी फिल्म के ट्रेलर रिलीज होने के बाद भी फिल्म ने उतनी हाइप हमने नहीं देखी लेकिन जब फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज हुई तो हर जगह से यानि कि दर्शकों ने इतनी तारीफे फिल्म की की इसके अलावा किरिटिक्स ने भी फिल्म को साड़े चार स्टार दे दिये सोने पे सुहागा तो यहीं पे हो गया उसके बाद जो भी दर्शक फिल्म को देखकर थेटर से निकल रहा था वो फिल्म की तारीफे करते करते नहीं थक रहा था और यहीं वज़ा रही कि फिल्म ने अपने दूसरे दिर अब तक का सबसे बड़ा उच्छाल मारते हुए यानि के पहले दिन फिल्म ने जो collection किया वो तो किया ही लेकिन उसके बाद दूसरे दिन के कलेक्शन में कभी भी इतना बड़ा उच्छाल कभी किसी फिल्म ने या किसी बड़े सुपरिस्टार की फिल्म ने नहीं मारा और ये एक बड़ा रिकॉर्ड अपने आप मेरितिक रोशन की फिल्म फाइटर ने बनाया है और आज तीसरा दिन कैसा चल रहा है फिल्म का, दिल्ली, NCR, मुंबई, सभी शहरों में, हैदराबाद, बैंगलूरू, कोलकता, लकनो, हर जगा की बात करेंगे, कौन से शहर में फिल्म का क्या हाल चल रहा है, कितने परसेंट की उक्पेंसी, कितने शोज है, और फिल्म आज तीसरे दिन कितनी कमाई करने वाली है, और फिल्म का तीन दिनों का जो वर्ल्ड वाइड बॉक्स आफिस कलक्शन है, वो कितरा हो जाएगा, तो दोस्तो बस आप इस वीडियो के साथ पने रहिएगा, लेकिन दोस्तो उससे पहले अगर आप रितिक रोशन को एक बहित्री अभी नहीं ता मानते हैं, तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीचीगा, दोस्तो फाइटर फिल्म की में जितनी तारीफे करूँ कम है, सिध्धार तानन के डिरेक्शन में ये फिल्म बरी थी, जो कि एक एक एक्शन जिसको प्रिड्यूस किया था सिध्धार तानन, ममता अनन और अंकू पांडे ने, इसके लावा फिल्म में हमेरे इतिक रोशन के साथ दीपी का पाडुकोर अनिल कपूर नजर आये थे, और कोई ये छोटे मोटे बजट की फिल्म नहीं थी, फिल्म का बजट धाई सो पैसे भी ज्यादा का था, लेकिन फिल्म ने जिस तरह से अपनी नीव रख दी है, वो वाकई मस्बूत रखी है, और मुझे लगते है कि अब ये फिल्म बिल्कुल भी रुकने बाली है नहीं, क्योंकि फिल्म का विकेंड तो शांदार जाएगा ही, इसके अलावा आगे भ बात करते हैं, आज तीसरे दिन की, तो मुंबई के अंदर जो मॉर्निंग की उक्यूपैंसी थी, वो 24 परसेंट की थी, मैंने आपको बताया था, और जो अगर मैं अभी तक ये उक्यूपैंसी की बात करूँ, तो वो है 32.67 परसेंट, क्योंकि आफ्टरून की उक्यूपैं की जा रही है, फिलहाल मुंबई में क्या चल रहा है, दिल्ली NCR की अगर मैं बात करूँ, तो यहां पर जो मॉर्निंग ओक्यूपैंसी थी, वो 16 परसेंट की थी, आफ्टरनून की 32 परसेंट की, और दोस्तों इविनिंग में यहां पर सारे रिकोर्ड तोटते चले जा रह तो यहां पर जो मॉर्निंग ओक्यूपैंसी थी, वो 33 परसेंट की थी, आफ्टरनून में थोड़ा सा गिरावड हमें देखने को मिली 26 परसेंट, उसके बाद इविनिंग में अच्छा रहा, 42 परसेंट, और अब यहां पर अगर मैं नाइट की बात करू तो 65 से 60 परसेंट और इविनिंग में भी उतना ज्यादा हमें मतला देखने को नहीं मिला, हाला कि 31 परसेंट, लेकिन मुझे उम्मीद है कि नाइट के शोज यहां पर ज्यादतर हाउसफुल रहने वाले, क्योंकि 190 शोज हैं यहां पर भी, हैदराबाद में मिला जुला रिस्पॉंस मिल रहा लेकिन बात करतें फिल्म के बॉक्स आफिस कलेक्शन की, तो फाइटर फिल्म जहां अपने पहले दिन, यानि कि ओपनिंग डे पर 24 करोड़ 60 ला कुरपे की कमाई पूरे इंडिया से नेट करने में काम्याब रही थी, तो वहीं फिल्म का वर्ड़ वाइड कलेक्शन 37 यानि कि दूसरे दिन जो कलेक्शन था फिल्म का, वो था 41 करोड़ 20 ला कुरपे, और फिल्म की जो दो दिनों की टोटल कमाई थी, वो 65 करोड़ 80 ला कुरपे पूरे इंडिया से नेट हो गई थी, वहीं फिल्म का इंडिया मिग्रोस कलेक्शन 78 करोड 34 ला कुरपे हो गया और 100 करोड 34 लाक रुपए दो दिनों में फिल्म officially fighter कर चुकी थी अब आता है तीसरा दिन तो दोस्तो आज मुझे उम्मीद थी कि कम से कम 30 करोड रुपए तक ये फिल्म करेगी क्योंकि फिल्म ने आज के लिए advance booking भी ठीक ठाक की थी लेकिन occupancy report मैंने आपको दे दी है कुछ जगाओ उपर फिल्म का अच्छा हाल चल रहा है लेकिन कुछ जगाओ उपर फिल्म का अच्छा हाल नहीं चल रहा है तो मुझे उम्मीद है कि आज ये फिल्म तीसरे दिन कम से कम 25 करोड रुपए कमाएगी 25 करोड रुपए तो confirm है 25 करोड रुपए तो 100% ये फिल्म कर ही लेगी उपर भी जा सकता है क्योंकि सुभा का जो मेरा आकड़ा था वो यही था कि आज कम से कम 30 करोड रुपए करेगी लेकिन 25 करोड चल ये बहुत है तो फिल्म 3 दिनों में 91 करोड कर रही है तीन दिनों में 91 इंडिया से हो जाएगा तो वही फिल्म का जो वर्ड वाइड कलक्शन है वो 145 यानि कि 145 करोड पे तक जाएगा और ये बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि कल संडे है और कल संडे पर सभी की नजरे रहेगी और मुझे लगते है कि कल संडे में पूरी तरह से ये फिल्म फाड़ने वाली है लेकि दोस्तों फिर भी आपने अगर फिल्म देख लिए फाड़न तो कैसे लगी आपको ये फिल्म कमेंड में शुरू बताईएगा